नमस्कार दोस्तों, भारतीय किसान यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस video me hum जो सभी प्रकार की फसलों में लगने वाले मोयला, जिसे aphid कहते हैं इंग्लिश के अंदर, आप माहू, चूसक कीट या कोई मोयला, चेपा आदि नामों से आप इसको पुकारते हो, जो कि हरा, काला, पीला या आपके भूरा किसी भी रंग का हो सकता है। कई प्रकार की फसलों में लगता है, सब्जियों में लगता है, फल वृक्षों में, लगभग सब में लगता है, यानी ऐसी कोई भी फसल नहीं है जिसमें नहीं लगता हो। बाकी ये सरसों में तो बहुत ही इसका मुख्य कीट है, जीरे का मुख्य कीट है, उसके अलावा अनार का भी चूसक कीट है मुख्य, उसके अलावा कई प्रकार की फसलों में लगता है, सब्जियों में, फसलों में, सभी में लगता है लगभग। तो इसकी जो सस्ती, सुंदर और बेस्ट रिजल्ट वाली दवाइयों के बारे में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ जैविक भी होगी और रासायनिक होगी, यानी आज के बाद आपको इससे रिलेटेड कहीं पर भी video देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों जनरली क्या है कि ये चूसक कीट ये फलियों, पत्तियों या तने का जो कोमल भाग है उसका रस चूसता है, जिससे क्या है कि ये पत्तियाँ तो मुरझा कर ऐसे मुरझाएगी, सिकुड़ कर मुरझाएगी और क्या है कि ग्रोथ को बिल्कुल ब्लॉक हो जाएगी और पीलापन भी आ जाएगा। साथ ही साथ फलियों में दाना ही नहीं बनने देगा। ये कभी-कभी तो दाना में भी अटैक करता है तो दाना ही नहीं बनने देता है, उसका रस चूस जाता है, तो फिर क्या मतलब है दोस्तों। तो दोस्तों इसकी जो ए टू जेड सारी दवाइयों के बारे में बात करें तो दोस्तों इसमें जो सबसे जो सस्ती और सुंदर दवा जो सभी प्रकार की फसलों में आप इसे यूज कर सकते हो वो है thiamethoxam 25% डब्ल्यू जी। इसका दोस्तों आप वैसे तो इसकी जो डोज है 5 ग्राम प्रति 15 लीटर वाले पंप के हिसाब से है, तो लेकिन किसान इसको 10 ग्राम के हिसाब से डालते हैं, तो जिससे क्या रेसिस्टेंसी डेवलप हो गई है। और मार्केट के अंदर जो कई प्रकार की लोकल कंपनियां हैं तो उनमें टेक्निकल मात्रा भी कम आती है, तो 5 ग्राम में उसे रिजल्ट भी नहीं आता है। जबकि जो सिंजेंटा की जो एकतारा वगैरह आती है या अच्छी कंपनियों का आता है, उनमें 5 ग्राम में भी अच्छा रिजल्ट आ जाता है। तो ये भी एक सस्ती सुंदर दवाएँ जो काफ़ी सस्ती आती हैं। इसके बाद में जो अगली दवाएँ वो हैं दोस्तों imidacloprid 17.8 sl, जो कि अलग-अलग परसेंटेज में भी आती हैं, हालांकि उनकी डोज अलग-अलग होती है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा सस्ती सुंदर दवा ये प्रयोग में आती है imidacloprid 17.8 sl। इसकी जो स्प्रे की डोज, इसकी भी दोस्तों 50 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से, लेकिन किसान इसको 100 एम एल के हिसाब से डालते हैं। दोस्तों ये भी काफ़ी सस्ती दवा है। इसके बाद में इनसे भी अगर नहीं मरता है तो आप एक आध स्प्रे इनका करें और इसके बाद में इससे ऊपर के टेक्निकल का प्रयोग करें, जैसे लेमडा, जैसे thiamethoxam और लेमडा सालोत्रिन का जो कॉम्बिनेशन आता है, जो सिंजेंटा की अलिका हो गई, इफ्को की इरुका हो गई आदि नामों से आता है, तो उसका आप प्रयोग कर सकते हो। और ये क्या जेडसी फॉर्मुलेशन में आता है। इसके अलावा दोस्तों एक फिप्रोनिल 5% वाला भी आता है, जो कि आपके regent sc आदि कई अन्य नामों से आता है, तो इसका भी आप प्रयोग कर सकते हो। इसका आप प्रयोग करना चाहो तो 2 एम एल प्रति लीटर पानी के हिसाब से है। इसके अलावा जो प्रोफेनोफोस 50% ईसी और क्लोरोपायरीफोस 20% ईसी, इनका भी आप दो एम एल प्रति लीटर पानी के हिसाब से प्रयोग कर सकते हो। ये भी काफ़ी अच्छी दवाइयाँ हैं। इसके साथ ही साथ यदि आपके इनसे केमिकल से रिजल्ट नहीं मिल रहा है तो आप जैविक दवा का प्रयोग भी कर सकते हो। एजाडिरेक्टिन 1500 ppm नामक कीटनाशक जो आती हैं, जो कि neem oil भी कहते हैं इसे, ये 1500 ppm या 0.15 परसेंट के अंदर आती हैं, तो इसका भी आप प्रयोग कर सकते हो। इसकी जो स्प्रे की डोज है पाँच एम एल प्रति लीटर पानी के हिसाब से। अगर आप कॉम्बिनेशन करना चाहते हो जैविक और रासायनिक का तो भी कर सकते हो, कोई भी एक इनमें से रासायनिक दवा ले सकते हो, साथ में जैविक के रूप में एजाडिरेक्टिन मिला सकते हो। लेकिन अपने को ध्यान रखना है कि पहले स्प्रे पंप की टंकी को पानी से भर लेना है, उसके बाद में ऊपर से इनके गोल को डालना है या एमएल को डालना है। इसके साथ ही साथ दोस्तों हाई क्वालिटी के insecticide के बारे में बात करें तो वैसे तो इनसे ही मर जाएगा, लेकिन जो यूपीएल का ulala हो गया, टोकन हो गया, इंडोफिल का, स्वाल का जो आपके पनामा हो गया, इनसे भी ये दवा, इन दवाओं से भी ये मर जाएगा दोस्तों। साथ ही साथ दोस्तों ये चूसक कीट क्या करता है कि जो अपना मलमूत्र त्याग देता है, तो पत्तियों, फलियों या तने पर मलमूत्र त्याग देता है, काला काला हनी ड्यू जिसे कहते हैं इंग्लिश में, तो वो त्याग देता है। तो उससे भी क्या है कि फफूंद रोग तो हंड्रेड परसेंट लगने ही लगने हैं अगर ज़्यादा हो गया तो। तो साथ में आप जो यूपीएल साहब कार्बेंडाजिम मेनकोजेब हर एक कंपनी का आता है बारह परसेंट प्लस तिरसठ परसेंट वाला, तो उसको आप दो ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से मिला सकते हो, तो उससे क्या है फंगस वगैरह भी खत्म हो जाएगी। और साथ में आप ग्रोथ के लिए एनपीके उन्नीस उन्नीस अठारह अठारह मिला सकते हो, जो कि अगर आपका परफेक्ट स्प्रे के बारे में बात करें तो आपके एक कीटनाशक हो गई, इनमें से ऊपर से किसी भी दवा को साथ में एक छः ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से आपका एनपीके उन्नीस उन्नीस हो गया, साथ में दो ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से आपका यूपीएल साहब जो कार्बेंडाजिम मेनकोजेब हो गया। तो इस प्रकार से आप aphid को आराम से मार सकते हो, जो माहू, चेपा, आप मोइला किसी भी अन्य नाम से जो आप जानते हो उसको आप आराम से ख़त्म कर सकते हो। आशा करता हूं कि यह video आपको बहुत ही पसंद आई होगी। पसंद आए तो video को लाइक करें और भारतीय किसान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि खेती बाड़ी और किसानों से जुड़ी जानकारी सबसे पहले आपके मोबाइल में पहुंच सके। video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।